केदारनाथ उपचुनाव की तारीख की घोषणा हो चुकी है और 20 नवंबर को केदारनाथ में वोट डाले जाएंगे। उसके पहले 22 तारीख को, 22 अक्टूबर को जो है नॉमिनेशन शुरू हो जाएंगे। 29 तारीख आखिरी तारीख है और 4 तारीख जो है वो नॉमिनेशन विड्रॉल की आखिरी तारीख रहेगी। केदारनाथ शुरू से ही एक हॉट सीट पे रहा है, क्योंकि एक तो आस्था का केंद्र है, देवों के देव महादेव वहाँ विराजे हैं और उसके साथ-साथ एक ज्योग्राफिकल इस समय की सिचुएशन जो बन रही है उसकी वजह से बीजेपी और कांग्रेस में केदारनाथ को लेकर बयानबाजी और लड़ाई काफ़ी समय से चल रही है, जिसकी वजह से केदारनाथ के चुनाव को लेकर काफ़ी इंतज़ार था। अब केदारनाथ के चुनाव की तारीख तय हो चुकी है। हमारे साथ उत्तराखंड भाजपा के अध्यक्ष Mahendra Bhatt जी मौजूद हैं, उनसे प्रतिक्रिया लेते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद, नमस्कार।
आखिरकार केदारनाथ की तारीख तय हो गई है और किस तरह से तैयारी है, क्या-क्या मुद्दे रहेंगे आपके जब आप जनता के बीच में जाएंगे, क्योंकि बीच में जिस तरह से यात्रा पर भी असर पड़ा, सरकार ने काम भी किया, यात्रा को सुचारू करने की कोशिश की और सबसे बड़ी बात यह है कि कपाट की बंद होने की तारीख भी तय हो गई है, तो उसके बीच आ, किस तरह से आप चुनाव का जो आपका मैनेजमेंट रहेगा वो कैसे रहेगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने अब से ठीक दो माह पहले से ही केदारनाथ विधानसभा के उपचुनाव को ध्यान में रखते हुए हमने अपने कार्यक्रमों की श्रृंखला बना दी थी। हमने चुनाव के लिए जो हमारे पर्यवेक्षक हैं, चुनाव के लिए हमारे प्रभारी हैं, पांच मंडल हैं, पांचों मंडलों के कार्यकर्ताओं के साथ हमारी बैठक हो चुकी है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने प्रमुख कार्यकर्ताओं से बैठक अपने आवास से भी की है। उसके बाद मुख्यमंत्री जी का एक बड़ा कार्यक्रम अगस्तमुनि के अंदर हुआ। हमारे जो सरकार में मंत्री हैं उन्होंने भी केदारनाथ विधानसभा के अलग अलग मंडलों में जाकर वहाँ की जनसमस्याएं सुनी, क्योंकि आपदा के बाद एक उत्साह का वातावरण बने, मतदान के दिन अधिकतम मतदान हो, उत्साह के साथ मतदान हो, इस भाव के साथ छोटी छोटी समस्याओं के समाधान का हम लोगों ने काम किया है। अब क्योंकि तिथि घोषित हो चुकी है, बहुत जल्दी भारतीय जनता पार्टी अपने प्रत्याशी की घोषणा करेगी और अभी हमारे जो स्टार प्रचारक की सूची भी हम आज या कल में जारी कर देंगे। उसके बाद सब प्रकार के चुनाव का जो प्रबंधन है, समय है, उन सब के कार्यक्रम श्रृंखला बनाएंगे। प्रत्येक मंडल में तक हमारे कार्यकर्ताओं का जाना हो जाए, हर बूथ को हम केंद्रित अपने चुनाव की इकाई में रखेंगे और बूथ को जीतने के दृष्टिकोण से हमारे कार्यक्रमों की गतिविधियां आगे चलने वाली हैं।
दिवंगत विधायक शैला रानी रावत जी का निधन हुआ और उसके बाद से ही ये सीट खाली हो गई। 9 जुलाई को उनका निधन हुआ था। बीजेपी का ट्रेंड रहा है कि जो व्यक्ति, जो विधायक हैं या मंत्री हैं, उनकी मृत्यु होती है तो उनके परिवार के किसी सदस्य को टिकट मिलता है, एक सहानुभूति की वेव रहती है, लोगों के साथ जुड़ाव रहता है। इस बार भी क्या इस तरह का फॉर्मूला रहेगा या काम करने वाले व्यक्ति को टिकट देंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में टिकट का निर्धारण एक प्रक्रिया के तहत होता है। अभी जितने भी कार्यकर्ताओं ने अपनी दावेदारी प्रस्तुत की है, स्टेट पार्लियामेंट्री बोर्ड के हमारे सभी कार्य जो पदाधिकारियों के साथ बैठक होने के बाद हम नाम का पैनल केंद्र को भेजेंगे। सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड ही निर्णय करता है और प्रयास ये रहता है कि प्रयास का निश्चित रूप से जीत वाला कैंडिडेट ही पार्टी घोषित करती है। और अभी तक के भी हमारे जो प्रत्याशी इस रूप पर हैं, हर जगह हम, हमने जीत हासिल की है। केदार अपना बद्रीनाथ की सीट और मंगलोर को हम छोड़ दें तो हम मुख्य रूप से मैं कह सकता हूँ मंगलोर के अंदर तो हमने कल्पना भी नहीं की थी कि हम इतने अच्छे मत हमको प्राप्त होंगे। तो पार्टी केंद्र नेतृत्व जो निर्णय करता है वो निर्णय भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के लिए एक महत्वपूर्ण और नज़ीर के रूप में होता है। हम अब उस कार्यकर्ता को जिताने का सब लोग प्रयास करते हैं। अभी भी केदारनाथ के अंदर भी पार्टी प्रत्याशी का निर्णय सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड करेगा, जिसका नाम को भी करेगा उसको जिताने के लिए पार्टी कार्यकर्ता काम करेंगे।
लोकसभा चुनाव के जब नतीजे आए थे तो उसमें जिस तरह से कांग्रेस ने कैंपेन किया था कि अयोध्या भी जीते हैं, उसके बाद जब उपचुनाव हुए तो बद्रीनाथ भी जीत गए, फिर उन्होंने कहा कि हम केदारनाथ भी जीत जाएंगे। इस कैंपेन को किस तरह से?
देखिए, कांग्रेस ने जो सीट जीती बद्रीनाथ की, अपनी सीट जीती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के हमने कोशिश की कि हम उस चुनाव को जीत पाएँ, लेकिन कहीं निर्णय में निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि या तो हमने थोड़ी जल्दबाजी की है, इसके साथ साथ जिस भाव के साथ वहाँ का चुनाव लड़ना चाहिए था उसमें कहीं ना कहीं त्रुटि रही है, उसको हम लोगों ने स्वीकार किया और हमने वो सीट जीती हुई सीट को हम जीत नहीं पाए। लेकिन कांग्रेस को भी अति उत्साहित होने की आवश्यकता नहीं, कांग्रेस ने अपनी सीटें बचाई हैं। मंगलोर के अंदर उसने बसपा को हराया है। केदारनाथ विधानसभा भारतीय जनता पार्टी की बहुत ही प्रभावशाली विधानसभा है। पूर्व में भी हमारे विधायक वहाँ रहे हैं। शैला जी के निधन के बाद मुख्यमंत्री जी ने जो जनता के बीच घोषणा की कि मुख्यमंत्री के नाते मैं इस विधानसभा का नेतृत्व कर रहा हूँ, और वही कारण है कि बड़ी केदारनाथ की जनता ने कभी कल्पना भी नहीं की होगी कि इतनी घोषणाएं, अनेकों कार्य जो धरातल पर उतारे हैं, बहुत सी योजनाओं की घोषणाएं की हैं। तो मैं कह सकता हूँ कि वहाँ की जनता का विश्वास पार्टी ने जीता है, हमारे मुख्यमंत्री जी के प्रति वहाँ की जनता का विश्वास है। और मैं विश्वासपूर्वक कह सकता हूँ कि जो भी प्रत्याशी को भारतीय जनता पार्टी का उसको जिताने के लिए वहाँ के सभी कार्यकर्ता और आम जनता एक प्रचंड बहुमत के साथ उस सीट को जीतेंगे, ऐसा हम सबका प्रयास रहेगा।
आखिरी सवाल आपसे लेंगे, जिस तरह से 31 जुलाई को आपदा आई थी उसके बाद काफ़ी समय तक यात्रा बाधित रही, सरकार ने भी यात्रा को खोलने की काफ़ी कोशिश करी, लेकिन लोगों में रोष रहा कि यात्रा नहीं खुली और यात्रा से जो है वो वहाँ के लोगों की मुख्य आजीविका है, उसके अलावा और कुछ है भी नहीं। एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो बहुत थोड़ा एक पोर्शन है जो एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है, बाकी पूरा पर्यटन पे है। तो क्या नीति रहेगी, किस तरह से आपका रोड मैप रहेगा, उसके बारे में बताएं।
देखिए, केदारनाथ क्षेत्र ही नहीं बल्कि Uttarakhand की देवभूमि के चारों धामों में यात्रा हमारे आय के स्रोत हैं, हमारे सारे उद्यम उससे चलते हैं। और ये भी सच है कि हर वर्ष वर्षा काल के अंदर इस प्रकार की आपदाओं का हमको सामना करना पड़ता है।
लेकिन मैं मुख्यमंत्री का आभार व्यक्त करता हूँ कि इस बार अधिकतम घंटों में मार्ग बंद हुए, कोई चार घंटे कोई दो घंटे। पहले जब प्रबंधन की व्यवस्था ठीक नहीं होती थी दूसरी दलों की सरकारों के बीच में, तो तीन तीन चार चार दिन तक यात्राएं ठप रहती थी। आज मैं कह सकता हूँ कि हमने एक अच्छा यात्रा के स्वरूप को स्थापित किया है। आज ऑल वेदर रोड के माध्यम से बड़ी संख्या में यात्री आ रहे हैं और हर वर्ष यात्रा बढ़ रही है। पिछली बार की तुलना में इस वर्ष भी यात्रा हमारी काफ़ी बड़ी है और अभी यात्रा चल रही है। मैं कह सकता हूँ कि ये भी सत्य है कि केदारनाथ क्षेत्र के अंदर आपदा 2013 से लगातार उस दंश को झेल रहे हैं। तो यही तो कारण था कि मैंने केदारनाथ के मतदाताओं के अंदर एक उत्साह स्थापित हो मतदान के लिए, क्योंकि सबको पता है कि शैला जी के जाने के बाद वहाँ बाई इलेक्शन स्वाभाविक था, तो वहाँ मतदान में उत्साह हो, इस नाते हमने हर मंडल के अपने मंत्रियों की हमने ड्यूटी लगाई थी। उन मंत्रियों ने वहाँ की छोटी छोटी समस्याओं को,
इसको लेकर भी कांग्रेस सवाल उठा रही थी कि पूरी ताकत झोंक दिया आपने।
देख, कांग्रेस को तो हर जगह राजनीति दिखाई देती है। आखिर एक सत्ता दल है हम लोग, सत्ता दल के लोगों का ये भी फर्ज बनता है कि वहाँ के मतदाताओं की मूलभूत समस्याओं को कम समाधान करें। आचार संहिता नहीं लगी हुई, अब आचार संहिता लगी आज से थोड़ी हम कोई घोषणा होने वाली है, लेकिन जितना हम कर सकते थे कि जिस प्रकार की आपदा से वो क्षेत्र प्रभावित रहा है, वहाँ के मतदाताओं के अंदर उत्साह का वातावरण, वहाँ की समस्याओं का समाधान करने के लिए हमने पाँचों मंडलों में अगर एक एक मंत्री को लगाया और उनके द्वारा उनकी समस्या का समाधान हुआ, तो जो तत्कालिक समाधान था मंत्रियों द्वारा हुआ है, जो समाधान राज्य स्तर पर होने थे उसकी रचना बनी। और आज मैं कह सकता हूँ केदारनाथ के अंदर हर प्रकार की जो उनकी, चाहे उच्चीकरण का विषय रहा हो, चाहे अपने मंदिर का सौंदर्यकरण के विषय रहे हों, चाहे सड़कों का विषय रहा हो, स्वास्थ्य का उच्चीकरण का विषय रहा हो, सब विषयों में सरकार ने पहल की है और उसके परिणाम आए हैं। तो आज मैं कह सकता हूँ कि केदारनाथ के जहाँ उत्साह से मतदान करेगी और एक अच्छे परिणाम की ओर भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर रहेगी।
बद्रीनाथ में आपने कहा कि त्रुटि हुई, हम उसको देख रहे हैं। केदारनाथ में दिवंगत विधायक शैला रानी रावत को श्रद्धांजलि के रूप में कितनी बड़ी जीत दी जाएगी?
देखिए, मैं कह सकता हूँ कि शैला जी के जाने के बाद केदारनाथ के अंदर जिस प्रकार का भाव स्थापित हो रहा था कि लग, लेकिन आज मुख्यमंत्री जी ने केदारनाथ की जनता को सौगात दी है कि कोई विधायक दस सालों में भी इतना काम नहीं कर सकता था। और ये मैं कह सकता हूँ शैला जी अगर स्वर्गलोक में भी होंगे तो वो भी देख रही हैं कि मेरे मुख्यमंत्री ने मेरे क्षेत्र के विकास के लिए कितना काम किया है। और शैला जी के आशीर्वाद से भारतीय जनता पार्टी वहाँ चुनाव जीतेगी और अच्छे मतों से जीतेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Mahendra Bhatt जी का कहना है कि शैला रानी रावत के जो आत्मा है, जो देख रही है इस समय, और उनका आशीर्वाद जो है भाजपा के साथ है। मुख्यमंत्री ने काफ़ी योजनाओं को धरातल पर उतारा है और पूरी उम्मीद है कि बद्रीनाथ तो हार गए, लेकिन केदारनाथ कांग्रेस को नहीं जीतने देंगे। देहरादून से अंकित शर्मा, आज तक।